Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो मेरे भाई आज का एक बच्चे का मैसेज था मेरे भाई, मुझे बहुत दुख हुआ यार, सच बोल रहा हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ। उस बच्चे का कमेंट पढ़ोगे ना तो आपको भी बहुत दुख होगी यार, सच बोल रहा हूँ। देखो यार, एक तो ये है कि एस एस का हम सब प्रिपरेशन करते हैं तो हम सब उतने अमीर बच्चे नहीं यार, ठीक है ना। हम सब मिडिल क्लास से भी नीचे में आते हैं, अपने पेरेंट्स किसान, किसानी करते हैं, खेती करते हैं, ये सब करते हैं। अब देखो उस बच्चे ने मुझे बताया कि मेरे पेरेंट्स ना किसान है, उसके पेरेंट्स, और उसके साथ सीन हुआ क्या, उसके पेरेंट्स ना बहुत ज़्यादा कर्ज ले रखे थे मेरे भाई, ठीक है, कर्ज ले रखे हैं, जिसकी वजह से उनके पापा की इनकम अच्छी नहीं हो रही थी। और उस बच्चे ने मार्क्स भी अच्छे लाए, ऐसा नहीं कि मार्क्स अच्छे नहीं लाए, उसका सिलेक्शन भी होगा, लेकिन ये बात है ना मेरे भाई कि अभी उसकी ऐसी कंडीशन है ना कि चारों तरफ से फ़ोन आ रहा है कि भाई आप ये दो, कर्ज दो मेरा, आप अभी तक नहीं दिए, ब्याज नहीं दिए, ये नहीं दिए, वो नहीं दिए, जिसकी वजह से बहुत सारे लंबी मैसेज मुझे कर रखा है। तो मैं एक चीज़ उस भाई को मैं ऑलरेडी वीडियो में बताया कि देखो भाई, आपके एक ही चीज़ कर सकते हो, मेहनत कर सकते हो मेरे भाई। अगर आप पढ़ाने में अच्छे हो, चाहे किसी भी फील्ड में अच्छे हो, वहाँ पे मेहनत करो, कुछ ना कुछ इनकम सोर्स आएगा। लेकिन उन्होंने बोला कि भाई इतने ज़्यादा कर्ज है ना कि भैया उसमें कुछ नहीं होगा, आगे मैं अभी क्या करूँ तत्काल, वो मुझे बताओ। तो देखो ये स्थिति तो सही में यार गंभीर है, किसी बच्चे के साथ ऐसा होता है, चाहे किसी भी पेरेंट्स, चाहे आप समय से भी बहुत सारे बच्चे के साथ ऐसा ही हो रहा, हो रहा होगा, समझ गए। और ऐसा फील भी कर रहे होगे, उसमें से मैं भी ऐसा हूँ कि मेरे फैमिली पे भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है यार। और ऐसा नहीं है कि मेरे फैमिली भी बहुत अच्छे हैं, मुझे कुछ दिखाते नहीं ना मुझे कुछ बताते, उन्होंने भी कर्ज ले रखा है। तो इसका मतलब क्या है मेरे भाई कि हम डिमोटिवेट नहीं हो सकते मेरे भाई, आपको कुछ ना कुछ काम तो करना पड़ेगा। ये हम सब जानते हैं मेरे भाई कि पैसे की किल्लत क्या होती है, या हम, हमें पता है, क्योंकि हम गांव के बच्चे हैं, हमें पता है कि वो कहाँ से पैसे लाते हैं। बहुत दर्द में रख के हमें वो चीज़ नहीं बताते। लेकिन उस भाई का कंडीशन ही कुछ ऐसा है मेरे भाई कि आप सबको रोना आ जाएगा। अब देखो सबसे बात ये है ना, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि मेरे भाई उस बच्चे को एक चीज़ का तो मैं अभी इस वीडियो दे, ज़रूर देखेगा तो उसको मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ मेरे भाई। देखो कभी कभी ना लाइफ में बहुत कष्ट आ जाएगी यार, एक बार एक बहुत कष्ट आएगी, आपको लगेगा कि आपसे नहीं हो पाएगा, लेकिन मेरे भाई इस वक्त ही आपको ज़्यादा सतर्क होने की ज़रूरत है। मैं मुझे आपको लग रहा है यार कि मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या ये बोलने से कुछ भी नहीं होता, लेकिन एक चीज़ मैं रियल में बता दूँ मेरे भाई, सच बोल रहा हूँ आपके साथ कि जीवन में ना बहुत मुश्किलें आती है यार। आप सब में से भी बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिसके फैमिली प्रेशर ऐसे ही होंगे, लेकिन वो मुझे अपना समझ के उन्होंने बताया और उन्होंने बोला कि भैया इस पे कुछ वीडियो बना दो, ठीक है ना। और कुछ मेरी हेल्प हो जाए इस प्रकार से बोल के। तो मैंने बोला देखो मेरे भाई, देखो न हम उतने बड़े हैं कि आपकी हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि हमारी भी कंडीशन वैसे ही है, लेकिन एक चीज़ हम कर ज़रूर सकते हैं कि मेरे भाई आप ना कैसे भी करके अपने फैमिली को संभालो, ठीक है ना। फैमिली को संभालना बहुत ज़रूरी है मेरे भाई। और एक और चीज़ मेरे भाई, अगर आपके उतने भी वीक है कि खाने पाने पीने पे भी दिक्कत हो रही है, तो आप एक काम कर सकते हो, होम ट्यूशन पकड़ लो, एडवांस पैसे ले लो किसी से और पढ़ा लो यार, बस, ठीक है ना। ये वक्त भी मुश्किल ज़रूर है, लेकिन हमें इस वक्त में भी संभालना है। लाइफ में चाहे किसी भी सिचुएशन आ जाए, आपको लगे कि बहुत वर्स्ट केस है, मेरे से नहीं होगा, आपको विश्वास नहीं होगा मेरे भाई। मैंने ऐसे ऐसे झेले हैं ना, इतने झेले हैं ना, आप विश्वास नहीं कर सकते मुझे देखकर। आपको क्या लगता है भाई साहब, फेल्यूर ऐसा चीज़ है ना कि पेरेंट्स को ना एक एक चीज़ आपकी जब असफल होते हो ना, फिर देखना आपके पेरेंट्स पे क्या बीतती है यार, वही चीज़ है। और मैं मानता हूँ यार बच्चे प्रेशर में रहते हैं, पेरेंट्स के तकलीफ़ को क्यों आप, क्या आपको लग, नहीं लगता है क्या कि पेरेंट्स के तकलीफ़ देख के आपको तकलीफ़ होती है? सबको होती है यार। भाई आपसे मैं एक ही चीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ, मेहनत करो, अपने फिजिकल पे ध्यान दो, बाकी चीज़ों अगर आपको बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली वीक है, नहीं चल पा रहा है, ट्यूशन पढ़ा लो, होम ट्यूशन किसी का पकड़ लो, जिससे आपको थोड़ी सी सहूलियत हो जाए। बस चंद दिनों की बात है मेरे भाई। एक चीज़ मैं आप सबको बताता हूँ मेरे भाई, देखो लाइफ में ना बहुत सारे सिचुएशन आप भी देखे होगे, क्योंकि हम सब बहुत नीचे स्तर के हैं, ठीक है ना, बहुत बड़े स्तर के नहीं है। देखो मैंने अपने पेरेंट्स से बहुत चीज़ मांगे, पापा मुझे ये चाहिए, बिना रुके बिना कुछ कहे उन्होंने बहुत हेल्प कर दी मेरी, और मेरी जो जो चीज़ इच्छाएँ थी उन्होंने पूरी की। लेकिन वो इच्छाएँ कहाँ से पूरी की वो उन्होंने नहीं बताया मुझे, समझ गए। और ऐसा नहीं कि मेरी कंडीशन अच्छी है, मेरे कंडीशन में वही सिचुएशन है जिस बच्चे की है, समझ गए। तो एक चीज़ समझ लो मेरे भाई, अगर ये सब कंडीशन में आपके भी है तो मेहनत करो। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है ना, अपने आप से ना कभी आप डिमोटिवेट मत होना कि मेरे से ये नहीं हो रहा है, मेरे पेरेंट्स पे इतने हैं। लाइफ में जब जब टफ सिचुएशन आएगा ना, कुछ ना कुछ आपको वो टाइम आपको कुछ सिखा के जाएगा, और बूढ़े बूढ़े वक्त में ना आपको वही साथ देगा ना, तब पता चलेगा कि आपके सच्चे दोस्त कौन होते हैं, समझ गए। हमेशा लाइफ में ऐसी सिचुएशन आपको भी फेस करने को मिलेगी, बहुत सारे जितने भी हैं सबको फेस करने को मिलती है, ये मुझे भी पता है मेरे भाई। लेकिन एक ही चीज़ याद रखना, हिम्मत बनाए रखना है मेरे दोस्त। कभी कभी ना चंद रुपयों के लिए भी आपको छोटे छोटे काम करने पड़ेंगे तो कर लो मेरे भाई, लेकिन अपना ना अपने अंदर हिम्मत इतना और विश्वास इतना रखो ना मेरे भाई कि कभी लाइफ में ना, कभी भी लाइफ में डिमोटिवेट ना हो, समझ गए। मैं मानता हूँ ये बोलने की बात है, बहुत सारे बोलेंगे भैया बोलने से क्या होता है, लेकिन सच बात तो यही है मेरे भाई, कोई भी आप किसी का कोई हेल्प नहीं करता, आपकी, आपका हेल्प आप खुद कर सकते हो। भगवान पे विश्वास रखो। और एक लाइन मुझे बहुत अच्छा लगा, जब मैं एक गाना या शायद मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें एक चीज़ शिव शिव भगवान पे थे, उन्होंने बोले थे कि अगर आपको लाइफ में अगर कोई प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बड़ा लग रही है तो ये आपकी थिंकिंग एबिलिटी क्या है मेरे भाई, कि आप उस प्रॉब्लम को भगवान के आस्था से ऊपर भी समझ रहे हो। तो ऐसा नहीं समझना है मेरे भाई, लाइफ में जैसी भी सिचुएशन आए डट के सामना करना है। आज वो अंधेरा का दिन ज़रूर होगा, लेकिन कल वैसा दिन भी आएगा मेरे भाई कि हम भी जीतेंगे, हम भी लड़ेंगे और हम भी आसमानों को छुएंगे। बस मेहनत मत छोड़ना मेरे भाई, जितनी भी टिपिकल सिचुएशन आए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, झेलना है, चाहे किसी के साथ, मेरे साथ, आपके साथ ये ऐसा सिचुएशन आएगा, लेकिन फिर भी आपको रुकना नहीं है। रुकेंगे नहीं, झुकेंगे नहीं, मेहनत करते रहेंगे और याद रखना सिलेक्शन लेके रहेंगे, समझ गए। इस चीज़ों को हमेशा ऐसे ही रखना। और भाई आपने मुझे इसके लायक समझा मेरे भाई कि मुझे इस चीज़ों के बारे में बताया, थैंक यू सो मच मेरे भाई। देखो दिल से कनेक्ट होते हो ना यार, बहुत अच्छा लगता है। शायद आप भी इस वीडियो को देखोगे तो आप बहुत मोटिवेट होगे और शायद आपको के अंदर संघर्ष करने की शक्ति आ जाए, ये मैं चाहता हूँ, समझ गए, यही मैं चाहता हूँ मेरे भाई। बाकी आप सबसे कुछ भी नहीं चाहता, क्योंकि ये प्रॉब्लम हम सब भाइयों का यार, मैक्सिमम बच्चों का ये प्रॉब्लम है। ये मुझे अभी तक इस बच्चे ने मैसेज किया, मैं सोच रहा था वीडियो ना बनाऊं, लेकिन उस उसने एक ही चीज़ बताया कि भैया इसका सॉल्यूशन एक वीडियो में देना। तो यही आपका सॉल्यूशन है मेरे भाई कि मेहनत करते रहो, निरंतरता मेहनत करते रहो। जीवन में परिस्थिति बुरा हो सकता है, लेकिन हार ना मानने वाले को ही सफलता मिलती है। इस चीज़ को समझो मेरे भाई। बाकी एक चीज़ बोलेंगे, बस यही है भाई, मेहनत करते रहो और याद रखना लाइफ बहुत कष्ट देगी आपको, बहुत कष्ट देगी, लेकिन जो संघर्ष करके आगे बढ़ता है असली जीवन में हीरो वही होता है यार, समझ गए। और इसलिए बोलता हूँ ना, मोटिवेशन दूसरे का मत रखा करो, मोटिवेशन अपने पेरेंट्स का रखो कि रखा करो यार। कितने कष्ट से वो आपको पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, अच्छा लायक बनाने की कोशिश करते हैं, फिर भी आप सब अगर उस लायक नहीं बनने की कोशिश करते हो तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हो मेरे भाई। तो ऐसा मिस्टेक मत करना, आप सबसे ये विनती है मेरे भाई। और बस यही है, अपना क्या है यार, अपना क्या है, आप सब भाई जैसे हो, इतना प्यार करते हो, यही मेरे लिए इनफ है मेरे भाई, बस यही बोलेंगे। बाकी जो भाई को वीडियो अच्छा लगे बस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना यार, ताकि किसी भी भाई को इस प्रकार की तकलीफ ना झेलना पड़े, समझ गए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। बाकी सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, ताकि मैं भी उस भाई को कुछ हेल्प कर सकूँ, ठीक है ना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।